इतनी तेज़ गर्मी में अगर छाया ढूंढे तो shisham ka ped जो है वो आपको कहीं ना कहीं ज़रूर दिखेगा और उसकी छाया जो है वो बहुत गहरी होती है। तो गर्मी से निजात पाने के लिए shisham ka ped बहुत ही उपयोगी है। और आपको बता दें कि जो shisham ka ped है, इसकी लकड़ी जो है ज़्यादातर फर्नीचर बनाने में उपयोग की जाती है। आज के वीडियो में हम shisham के औषधीय गुणों के बारे में जानेंगे, क्योंकि इससे फर्नीचर बनता है ये तो मोस्टली सभी को पता है, लेकिन ये औषधीय गुण रखती है जिससे हमें बहुत से रोगों से जो है मुक्ति मिल सकती है। इसके दो तीन पत्ते अगर सुबह खा लिए जाए खाली पेट तो उससे भी हमें बहुत सी समस्याओं से निजात मिलती है। नमस्कार दोस्तों, मैं विजय सैनी आपका Mammal Bonsai में फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमारे चैनल पे जो है Gardening के, Bonsai के काफ़ी वीडियोज़ हैं और हमने जो है एक सीरीज चलाई थी जिसमें हम जो हमारे आसपास के पेड़ पौधे, जड़ी बूटियाँ हैं, उनके जो औषधीय गुण हैं उनके बारे में हम बताते हैं। तो उसी सीरीज़ में हम आज एक वीडियो और जोड़ने जा रहे हैं और वो है shisham का। shisham के पेड़ जो है वो 30 मीटर से भी ऊंचे हो सकते हैं और ये छायादार होते हैं। इनको ज़्यादातर इनकी लकड़ी के लिए लगाया जाता है। दूसरा, इसकी छाया अच्छी होती है तो छाया के लिए भी इसको गाँवों में लगाया जाता है। shisham को अलग-अलग जगह पे अलग-अलग नामों से जाना जाता है, जैसे shisham, shisham, सीसो, सीसो और कुछ जगह इसको टाली के नाम से भी जाना जाता है। आपके यहाँ इसे किस नाम से जाना जाता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में इसे साउथ इंडियन रोज़वुड के नाम से भी जाना जाता है। अब बात करते हैं कि इसके हमें क्या-क्या फ़ायदे और हम इसको कैसे उपयोग कर सकते हैं। नंबर एक, शरीर की जलन ठीक करने में ये बहुत उपयोगी है। कुछ लोगों को जो है शरीर में जलन की समस्या होती है, ऐसे में shisham का जो ऑयल है, इसकी जो फलियां होती है उसके अंदर बीज होते हैं और उनको पीस कर जो है इनका जो ऑयल है वो निकाल लिया जाता है। ये ऑयल अगर आपको वैसे नहीं मिलता है तो ये ऑनलाइन बहुत आसानी से अमेज़न या फ्लिपकार्ट पे आपको मिल जाएगा। तो इसका जो ऑयल है उसको शरीर पे जहाँ पे जलन होती है वहाँ पे अगर लगाया जाए तो इससे काफ़ी आराम मिलता है और जलन जो है वो ठीक हो जाती है। नंबर दो, मूत्र रोग में फ़ायदेमंद। देखिए, गर्मियों में खासकर जो है मूत्र की जो समस्या है, पेशाब में जो समस्या है वो ज़्यादा होती है, जैसे पेशाब रुक रुक के आना या पेशाब में जलन होना या दर्द होना। ऐसे में जो shisham है उसके पत्ते जो है बहुत उपयोगी होते हैं। इसके लिए इसके पत्तियों का जो काढ़ा है वो बनाकर सेवन करने से पेशाब की जो सभी समस्याओं से निजात मिलती है। नंबर तीन, चर्म रोग में फ़ायदेमंद। देखिए, चर्म रोग में भी जो है shisham बहुत ही उपयोगी है। इसके लिए इसके बीज से निकला हुआ जो तेल है वो खुजली वाली जगह पे लगाने से जो खुजली है वो ठीक हो जाती है और इसका अगर काढ़े का सेवन किया जाए तो फुंसी फोड़े में भी आराम मिलता है। नंबर चार, रक्त विकार में फ़ायदेमंद। shisham में जो है आयरन की मात्रा होती है जिससे हमें खून से संबंधित विकारों में बहुत लाभ पहुंचता है। shisham के बुरादे का शरबत पिया जाए तो उससे जो है खून जो है वो साफ़ होता है। रक्त संचार को ठीक करने के लिए इसके पत्ते के रस को जो है दही और चीनी में मिलाकर खाने से जो है, जो ब्लड सर्कुलेशन है वो ठीक हो जाता है। नंबर पाँच, पेट की जलन में फ़ायदेमंद। शीशम का उपयोग पेट में होने वाली जलन को ख़त्म करता है। देखिए, इसकी जो तासीर होती है वो ठंडी होती है और गर्मियों में खासकर जो है पेट में जलन की समस्या होती है, तो ऐसे में शीशम के पत्तों को पीस कर उसका रस निकाल ले और 10 से 15 मिली की मात्रा में जो है इसका उपयोग करने से पेट की जलन जो है वो ठीक हो जाती है। शीशम के पत्ते तो इतने अच्छे होते हैं कि इनके अंदर एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लामेटरी गुण भी होते हैं, साथ ही विटामिन सी, विटामिन डी और कई प्रकार के मिनरल्स इसके अंदर होते हैं। सुबह खाली पेट पत्ते चबा चबा कर खाने से जो है पाचन तंत्र मजबूत होता है। अगर किसी को कब्ज़ की शिकायत है तो उससे भी राहत मिलती है। अगर आपके मुंह में छाले भी हो रहे हैं तो भी ये बहुत उपयोगी है, क्योंकि इसकी पत्तियों को जब आप चबाएंगे तो इसमें जो है एक जेल सा बन जाएगा, चिपचिपा सा, जो कि आपके छालों के ऊपर कवर हो जाएगा। इससे क्या होगा, छाले ठीक भी होंगे और इसका, इसको चबाने के बाद अगर आप कुछ खाएंगे तो आपके छालों में जो है दर्द नहीं होगा। अगर आपके यहाँ भी शीशम का उपयोग हमारे शरीर के कुछ रोगों को ठीक करने के लिए किया जाता है या आपने कभी इसका उपयोग किया है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना और अपने माता पिता का ख्याल रखिएगा। शुक्रिया।